एक मार्च से होने वाली है शुरुआत और नेक्स्ट थर्टी डेज़ में ये स्वदेशी कंपनियाँ ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में एक इतिहास रचने वाली हैं। दोस्तों फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अगर हम बात करें महिंद्रा मोटर्स की तो महिंद्रा मोटर्स अपनी सबसे सस्ती इलेक्ट्रिक कार यानी cheapest made in India car launch करने वाली है, जिसका नाम है महिंद्रा के you be electric 100 और ख़ास बात यह है कि ये गाड़ी सेफ्टी रेटिंग में भी ज़बरदस्त होने वाली है, कंफर्ट और फीचर भी वर्ल्ड क्लास मिलने वाले हैं। इसके अलावा टाटा मोटर्स और कुछ अन्य कंपनियाँ भी लॉन्च करने वाली हैं कुछ शानदार गाड़ियाँ जिनकी लॉन्चिंग स्टार्ट हो रही है एक मार्च से। तो अगर आप भी न्यू गाड़ी परचेज करने का प्लान बना रहे हैं तो कंप्लीट वीडियो देखिए, विदाउट स्किप करें। साथ ही अभी इसे शेयर भी कीजिए अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में। भारत में देसी ऑटोमोबाइल कंपनियों के बीच इलेक्ट्रिक कार लॉन्च करने की तेज रेस स्टार्ट हो चुकी है। टाटा मोटर्स ने इसमें ज़बरदस्त धमाका किया, नेक्सॉन ईवी, टाटा टिगोर ईवी और अब इसके बाद में टाटा मोटर्स की भी दो इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ लॉन्च होंगी। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं महिंद्रा की शानदार गाड़ी के बारे में। इसको सबसे पहले ऑटो एक्सपो 2020 में शोकेस किया गया था और दोस्तों इस गाड़ी में आपको मिलने वाला है 40 किलोवाट का इलेक्ट्रिक मोटर। एक मार्च के आसपास ये लॉन्च होगी और 40 bhp की पावर, 120 एनएम का टॉर्क होगा। मीडिया रिपोर्ट से कि ये गाड़ी आप एसी चार्जर से सिक्स आवर्स में और डीसी चार्जर से केवल एक घंटे में 80 परसेंट तक चार्ज कर सकते हैं। और आपको हम यहीं पर बता देते हैं कि नेक्स्ट कुछ टाइम में टाटा मोटर्स की popular micro SUV Tata Punch का भी इलेक्ट्रिक वेरिएंट आने वाला है, तो काफ़ी दमदार होगा। नेक्स्ट है एक और गाड़ी महिंद्रा मोटर्स की ही, तो सबसे पहले उसी की इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर देते हैं। ये है महिंद्रा की एक्स यू वी थ्री हंड्रेड का स्पोर्ट्स मॉडल। जी हाँ, इसका स्पोर्ट्स मॉडल लॉन्च होने वाला है और महिंद्रा की ये गाड़ी सेफ्टी टेस्ट में फाइव स्टार रेटिंग लिए हुए है और पावर, सेफ्टी, कंफर्ट और फीचर से फुल इस एसयूवी में जो फीचर्स आपको मिलने वाले हैं उसमें है नए डिज़ाइन वाले हेडलैम्प, न्यू टेल लैम्प और 17 इंच के एलॉय व्हील्स और न्यू गाड़ी में ऑल ब्लैक डैशबोर्ड भी दिया जाएगा। 1.2 लीटर का TGDI engine, turbo petrol engine 130 PS power के साथ, 230 एनएम के टॉर्क के साथ में और जो वर्तमान पेट्रोल इंजन से 20 पीएस और 30 एनएम ज़्यादा होने वाला है। और इंजन की नई motor multi point fuel injection के बजाय डायरेक्ट इंजेक्शन का इस्तेमाल करती है। इंजन को six speed manual gear box के साथ जोड़ा गया है, तो लुक वाइज, फीचर्स वाइज भी काफ़ी शानदार गाड़ी है। और दोस्तों वर्तमान एक्स यू वी थ्री हंड्रेड की बात करें तो इसे सेफ्टी में फाइव स्टार मिले हुए हैं और इसमें dual zone automatic climate control, front parking sensor, front tyre position indicator, seven inch का इंफोटेनमेंट सिस्टम, स्मार्टफोन कनेक्टिविटी जैसे सभी शानदार फीचर्स अवेलेबल हैं और sporty all black interior theme है, तो काफ़ी शानदार ये गाड़ी होने वाली है। नेक्स्ट है महिंद्रा मोटर्स की एक और मोस्ट डिमांडिंग मोस्ट अवेटिंग और most selling car Mahindra Scorpio और अब फाइनली ये गाड़ी लॉन्च होने जा रही है। और दोस्तों, महिंद्रा स्कॉर्पियो जो भारत की सबसे पॉपुलर एसयूवी कारों में शुमार की जाती है और इसके न्यू जनरेशन मॉडल का बायर्स को बेसब्री से इंतजार है और कंपनी काफ़ी लॉन्ग समय से इसकी टेस्टिंग कर रही है और कई बार इसे स्पॉट भी किया जा चुका है। और महिंद्रा की इस बेहद लोकप्रिय कार में पहले से ज़्यादा दमदार डिज़ाइन होगा, मॉडर्न इंटीरियर होगा, पावरफुल पेट्रोल डीजल इंजन के विकल्प होंगे। और नई 2022 महिंद्रा स्कॉर्पियो में 2.0 लीटर का टर्बो पेट्रोल और 2.2 लीटर का डीजल इंजन की चॉइस दी जाएगी। और कंपनी इस कार के नए मॉडल को, जो इसके बारे में रिपोर्ट्स हैं, महिंद्रा स्कॉर्पियो स्टिंग या महिंद्रा स्कॉर्पियो एन के साथ भी मार्केट में एंट्री कर सकती है। और इसमें जो फोर सिलेंडर का एम हॉक डीजल इंजन है जो 155 bhp की पावर और 360 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है और 2.0 लीटर वाला फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन जो 150 bhp की पावर और 300 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। और अपकमिंग 2022 महिंद्रा स्कॉर्पियो को सिक्स स्पीड मैनुअल और six speed torque converter automatic gearbox के साथ पेश किया जाएगा। और खबर तो यह भी है कि नई महिंद्रा स्कॉर्पियो को रियर व्हील ड्राइव के साथ ही ऑल व्हील ड्राइव ऑप्शन में भी पेश किया जा सकता है, जो काफ़ी गुड ऑप्शंस हो सकता है। और अगर ऑल व्हील ड्राइव में गाड़ी लॉन्च की जाती है तो मार्केट में एक बहुत बड़ा धमाका होने वाला है महिंद्रा मोटर्स का। और निश्चित रूप से मल्टीनेशनल कंपनियों के लिए एक बहुत तगड़ा झटका भी होने वाला है हमारी स्वदेशी गाड़ियों की तरफ से। और नेक्स्ट एक प्रीमियम हैचबैक सेगमेंट की गाड़ी जो है आपकी बलेनो, और बलेनो के नए अपडेटेड 2022 वर्जन का लॉन्च किया जाना है। जी हाँ, ये गाड़ी भी अब लॉन्च हो जाएगी 15 मार्च के आसपास। प्राइस होने वाला है 6 लाख और इसके बारे में बताया जा रहा है इसकी बुकिंग राशि ग्यारह हज़ार रुपये तय की गई है। और लुक और डिज़ाइन की बात करें तो वाहन निर्माता का दावा है कि 2022 मारुति सुजुकी को नई क्राफ्टेड फ्यूचरिज्म डिज़ाइन लैंग्वेज के साथ तैयार किया जा रहा है। और नई बलेनो के बारे में बहुत सारी जानकारियां आ चुकी हैं। कार के फ्रंट लुक की बात करें तो नई बलेनो में एल आकार के रैप अराउंड हेडलैम्प मिलेंगे, जिसमें LED day time running lamp और वेरिएंट के आधार पर प्रोजेक्टर सेटअप होगा। और नई डिज़ाइन की नई ग्रिल में स्माइली लुक अब बहुत ही शानदार होने वाला है। एलॉय व्हील का डिज़ाइन भी अपडेट किया गया है, रियर लुक में भी चेंज किए गए हैं। साइड लुक की बात करें तो काफ़ी शानदार बनाया गया है और इसमें फेंडर को भी रिडिज़ाइन किया गया है। कार के रियर लुक में 2022 बलेनो का एक नया टेलगेट डिज़ाइन और नए एल आकार के टेल लैंप मिलने वाले हैं, जो अब टेलगेट एक नए बम्पर तक फैले हुए हैं। इंटीरियर के बारे में कहना है कि 2022 मारुति सुजुकी बलेनो में first in segment head up display का फीचर मिलेगा। इस फीचर की मदद से ड्राइवर सड़क से नज़रें हटाए बिना स्पीडोमीटर, क्लाइमेट कंट्रोल जैसे महत्वपूर्ण जानकारी देख सकते हैं। ऑटोमेकर का दावा है कि 2022 बलेनो के साथ प्रीमियम हैचबैक की सेफ्टी और सुविधा को भी अधिकतम करने की कोशिश की गई है।
और सेफ्टी में बताया जा रहा है कि सिक्स एयर बैग होंगे और बैक के यात्रियों के लिए कर्टन बैग के साथ ड्राइवर और यात्री एयर बैग भी होंगे और हायर मॉडल में ईएसपी का फीचर्स भी मिलने वाला है। इंजन और पावर की बात करें तो 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन का विकल्प होगा। 83 bhp की पावर होगी। 12 वोल्ट का माइल्ड हाइब्रिड टेक्निक के साथ 90 एचपी की पावर वाला वर्जन भी मिलने वाला है। तो दोस्तों, इसमें मैनुअल गियर बॉक्स मिलेगा। मारुति मौजूदा बलेनो सीवीटी यूनिट को एएमटी यूनिट से रिप्लेस कर सकती है। ये है इसके बारे में अपडेट। और नेक्स्ट है एक शानदार गाड़ी टाटा मोटर्स की। और दोस्तों, ये गाड़ी मार्केट में तहलका मचा रही है पहले ही अपने पेट्रोल वर्जन में, और अब इसका इलेक्ट्रिक वेरिएंट लॉन्च होने वाला है। जी हाँ, ये है एल्ट्रोज प्रीमियम सेगमेंट की सबसे सेफेस्ट गाड़ी पेट्रोल वर्जन के अंदर, और अब इलेक्ट्रिक के अंदर भी धमाल मचाने के लिए तैयार है। और ये गाड़ी भी मार्च में लॉन्च होने वाली है। 2022 मिड मार्च में ये गाड़ी लॉन्च हो जाएगी और काफ़ी शानदार बताया जा रहा है इसके फीचर्स और पावर के बारे में। और टाटा मोटर्स की इस गाड़ी यानी एल्ट्रोज को कंपनी की पॉपुलर सेफेस्ट जिप्ट्रॉन टेक्नोलॉजी के साथ पेश किया जाएगा, जिसमें IP67 certified lithium ion battery magnet AC motor है। और Altroz EV comfort feature safety के साथ साथ अपने सेगमेंट में यानी इलेक्ट्रिक सेगमेंट में प्रीमियम हैचबैक में सबसे ज़्यादा माइलेज देने वाली गाड़ी होने वाली है। नेक्स्ट जैसे ही गाड़ी लॉन्च होती है इसका डिटेल्स रिव्यू भी आपके साथ शेयर किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप इनमें से कौन सी गाड़ी परचेज करना चाहते हैं और अगर अपने द्वारा प्रयोग की जा रही अपनी गाड़ी के बारे में अपने लॉन्ग टाइम एक्सपीरियंस चैनल के साथ शेयर करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों।